जय माता की दोस्तों, नवरात्रों में कलश स्थापना कैसे करें? कलश स्थापना करने के लिए आप कोई भी कलश ले सकते हैं, मिट्टी का, पीतल का, तांबे का, लेकिन स्टील का कलश मत लें। यहाँ पर मैंने मिट्टी का डेकोरेटेड कलश लिया है और कलश के कंठ पर मैंने मोली बांध ली है और सात्विक बनाकर तिलक कर लें कलश में। कलश के नीचे आप चाहें तो अष्टदल कमल बना लें, नहीं तो आप थोड़े से चावल रख सकते हैं। उसके बाद कलश के अंदर हमें शुद्ध जल भरना है। जल में कुछ बूंदें गंगा जल की मिला लें। इस जग में मैंने पहले ही कुछ बूंदें गंगा जल की मिला ली थी और कलश को आपने पूरा अच्छे से भर लेना है। उसके बाद लेने हैं आपको पल्लव। पाँच सात पल्लव ले सकते हैं आप। यहाँ पर मैंने अशोका के पल्लव लिए हैं, आप आम के पल्लव ले सकते हैं, पान के पत्ते ले सकते हैं। उनके ऊपर भी आप कुमकुम, चंदन और अक्षत अर्पित कर दीजिए। उसके बाद कलश में डालने के लिए भी आपको सामान की ज़रूरत होगी। कलश में आप कोई भी पाँच या सात चीज़ें डाल सकते हैं। यहाँ पर कलश में डालने के लिए मैंने हल्दी की गांठ, चांदी का सिक्का, लौंग, इलायची और एक सुपारी ली है। आप इसी तरह से पाँच सात जितनी भी चीज़ें चाहें तो दुर्वा भी डाल सकते हैं। थोड़े से चीनी के दाने डाल दीजिए। इस तरह से पाँच या सात चीज़ें आपको लगानी है और साथ में पाँच पल्लव या सात पल्लव रखने हैं। उसके बाद मित्रों, सबसे बड़ी कन्फ्यूज़न आती है हमें, नारियल का मुख किस दिशा में करें, नारियल का खड़ा करके रखें, लेटा कर रखें। तो इन सब प्रश्नों का उत्तर भी मैं आज आपसे इसी वीडियो में देने वाली हूँ। मित्रों, आपको लेना है एक जटा वाला नारियल। नारियल जटा वाला ही होना चाहिए जिसके अंदर पानी होता है। पानी के एक तरफ जटा होती है और दूसरी तरफ मुंह होता है, जहां पर दो आंखें और एक मुंह बना हुआ होता है। इस तरह का आपने नारियल लेना है और मुंह हमेशा साधक की तरफ होनी चाहिए और जटा हमेशा पीछे की तरफ होनी चाहिए, आगे की तरफ हमने मुंह रखना है जहाँ पर दो आंखें और मुंह होता है। इस तरह से पानी वाला जटा वाला नारियल आपको लेना है। यह बहुत ही ज़रूरी होता है पूजा के लिए और कलश के लिए। इसी का सबसे अधिक महत्व होता है मित्रों। इसे भेंट भी बोला जाता है माता की। और इसके ऊपर आपने कलावा बांध देना है, क्योंकि खा कभी भी खाली नारियल नहीं रखा जाता। आप अपने नारियल के ऊपर कलावा बांध दीजिए, चुन्नी बांध दीजिए। तो मैं आपको इस वीडियो में रख कर दिखाती हूँ हमेशा नारियल को किस तरह से रखें। तो आपको जटा पीछे रखनी है और मुंह आगे रखना है। साधक की तरफ मुंह होना चाहिए, जहां पर दो आंखें और मुंह होती हैं उस तरह से आप रखें। देखिए, अभी मैंने इसके ऊपर चुन्नी नहीं लगाई है ताकि आपको अच्छे से नज़र आ जाए। अगर आपने नारियल को खड़ा करके रखना है तो आपको जटा नीचे रखनी है और मुंह ऊपर रखनी है। इस तरह से आप खड़ा करके भी नारियल को रख सकते हैं, या तो आप खड़ा करके रखें तब आपको इस बात का ध्यान रखना है, अगर लेटा कर रखना है तब इन बातों का ध्यान रखकर ही आपने कलश स्थापना करनी है, नारियल रखना है। नारियल इस तरह से रखेंगे तो आपको पूजा का पूर्ण फल मिलेगा। ये देखिए मैंने नारियल के ऊपर चुन्नी और कलावा बांध दिया है। अब मुंह मैं आगे रखूंगी और जटा पीछे रखूंगी। आपने लेटा कर रखें तो बहुत ही अच्छा होता है। खड़ा होने में कई बार कंफ्यूजन हो जाती है। लेटा कर नारियल रखें।
नारियल का मुंह हमेशा पूजा करने वाले व्यक्ति की तरफ होना चाहिए और जटा पीछे होनी चाहिए। तो मित्रों, नारियल से संबंधित यह जानकारी, कलश स्थापना की, नारियल रखने की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय माता की अवश्य लिखें।